नमस्कार प्यारे विद्धार्कियों मैं तेजखरण चोहान सह अचार्य इतिहास राज किये मांगी लाल बागडी महाविद्ध्याले नोका आज हम इसे पार्ट थड़ के पेपर सेकिंड भारतिय संस्क्रती के मूल आदार के अंतरगत प्राचिन भारतिय समाज के समाजिक संगठन की व्यवश्था और उसमें उसकंग हुई वर्ण व्यवश्था के कर्तव्य अधिकार और दाईत्व तथा विविन वर्णों के बीच सामन से से बनाई रखने के लिए स्थापित की गई व्यवश्था के बारे में कल हमने जानकारी प्राप्त की थी आज उसी कड़ी में हम वर्ण व्यवश्था के कर्तव्य और अधिकार के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे प्राचीन काल में आरियों ने कर्म और स्रम के विभाजन के आधार पर समाज में नियमित्ता गति शीलता बनाए रखने के लिए एक ऐसी वेग्यानिक पज़त्ती का निर्मान किया जिससे की समाज के सभी वर्ग अपनी अपनी रूची और योगिता के भूते समाज में अपनी प्रतिष्ठा और पद हासिल कर सके और अनियमित्ता उस रंकलता और स्वचन्दता को पनपने से रूचा जा सके व्यवस्था कारों ने प्राचीन काल में विभिन वर्णों के कर्तव्य और अधिकार निश्चित किये हमारे धर्म सास्त्रों में इस चतुर वर्णी व्यवस्था का विश्टरत विवेचन पाया जाता है पर्तियक वर्ण के अधिकार, कर्तव्य, नियम, निशेद और विदी विधानों को पर्तिपादित और इस्थापित करने का परियास किया सर्व पर्थम हम इस वर्ण व्यवस्था के मेत्वपूर्ण अंग ब्रह्मन वर्ण की व्यवस्था के बारे में अटेंगे प्राचिन आर्य वर्ण व्यवस्था में जो लोग धर्म की व्यवस्था को जानते थे कर्म कांड यग्य हवन अनुष्थान पूजा पाठ और वेद ध्यन कथा कभीले की कल्यान के लिए कारिय करने वाले लोगों को ब्रह्मन वर्ण की अंतरगत रखा गया और दान दख्षिना ग्रण करना इनका अधिकार माना गया ऐसे लोग जो कभीले के कल्यान है तू इस वर की आरादना और अन्य अनुष्थान पितियादी करते थे वो ब्रह्मन कहलाए विभीन प्रकार के यग्यों के विकास के कारण वर्ण व्यवस्था में ब्रह्मनों का महत्वर काफी बढ़ गया अपने ज्यान, तपस्या, त्याग, अध्यन और विद्वता से ब्रह्मन समाज में उन्चे उठते चले गए धर्म के एक मात्र अधिश्थाता माने गए और जनता के आध्यात्मिक जीवन के संद्रक्षक और आध्यात्मिक उन्नत्ति फेतू वे अवश्यक माने गए उन्होंने धर्म सास्त्रों का वेदा अधिन यग्य करना, दान ग्रहन करना ब्रह्मन का आवश्यक करतव्य माना गया, ब्रह्मनों के लिए यह नियम निश्चित किया गया था कि वे धन संग्रह नहीं करेंगे, वे केवल उतना ही धन प्राप्त करेंगे, जिससे उनका और उनके परिवार का भरन पोसन और जीवी का आसानी के साथ हो सके वरन आस्रम धर्म पर आत्ताईयों का आक्रमन होने पर, युद काल में गडबड़ी होने पर, तथा आपात काल में गायों, इस्तरियों और ब्रह्मनों की रक्षा के लिए ब्राहमन वर्ग कोभी सस्त्र रहन करने का अधिकार प्रदान किया गया अपनी प्रतिष्ठा और योगेता की कारण ब्राहमन राज्य और समाज में सम्मान ये पदों पर आशिन हुए वे प्राई राजप्रोहित, राजमंत्री, आचार्य, अध्यापक, नियादीस, निर्धारक, निर्णायक और अमात्य आधि पदों पर निव्ट किये जाते थे ब्राहमनों से ऐसी आशा की जाती थी, कि वे अपने सादे और सरल, सचरित्र, सयमी और सोष्ट जीवन जीकर समाज के सामने आदर्स प्रश्टुत करेंगे और वे आध्यात्मिक विशयों में परविण होकर समाज के विविन वर्गों की आध्यात्मिक चुदा को भी सांत करेंगे समय अनुकूल वे सन्याशी जीवन व्यतित करेंगे धर्म सास्त्रों और समर्तियों में ब्रहमनों के कुछ विशय सद्धिकार भी इस्थापित किये गए अधिकाइन सिस्मर्तियों के अनुसार वेदों के ग्याता ब्रहमनों को करों से मुक्त रखा गया कई इस्मर्तियों में ब्रहमनों को अबध्य और अदंदनिय भी माना गया यद्यपी मनु ब्राहमन के प्रांग दंड का निशेद करते हैं मनु के अनुसार गंभीर अपराद करने पर ब्राहमन की संपती छीन कर उसे देश निकाले का दंड दिया जाना चाहिए किन्तु कोटिल लिय और कुछ इस्मर्तिकार गंबीर अपराद के लिए ब्रहामन को प्रांग दनकाभी समर्थन करते हैं जिससे की ततकालीन सामाजिक व्यवस्था में स्विछाचारिता को बढ़ावा ना मिले परन्तु ये विचेश अधिकार केवल योग्य और सदाचारी ब्रहामनों को ही प्रदान किये गए थे धर्म सास्त्रों द्वारा निर्धारित कर्मन करने वाले ब्रहामन इसके उत्रादी इसके अधिकारी नहीं माने गए थे वस्तुत आर्य संस्कर्ती के संदेक्षन का दाईत्व ब्रहामन वर्ग पर ही था और इसे लिए आर्य जाती ब्रहामनों का सदेव आदर करती रही ब्रहामन वर्ण के अलावा छत्रिय वर्ण तत्कालीन वर्ण व्यवस्था में महत्वपून दूसरा वर्ग था इसमर्ती कारों ने उनके विवित करतव ये बताये हैं जैसे यग्य और अनुस्ठान करना धार्मिक ग्रंथों और सास्त्रों का आध्यन करना अपने ज्यान और बुद्धी विवेक की व्रधी करना प्रशासन करना सांती व्यवस्था बनाए रखना प्रजा की रख्षा करना सोर्य और साहस से यूद करके देश, राज्य और शमाज की रक्षा करना, पैटा सत्य एम धर्म की प्रतिष्ठा प्रतिश्था प्रतिश्थाप्र करना छत्रिय के लिए भूग विलास के प्रति आसकती नहें रखने का भी बिद्धान किया गया छत्रिय के लिए यह विद्यान था कि वह ब्रामण का आदर करे और उसके सहयोग और प्रामर्श से जन कल्यान है यह तू शासन संसालित करे परन्तु ऐसा भी संभव है कि समस्थ छत्रियों को राजकिय प्रशाशन और सेना में इस्थान नहीं मिलता होगा ऐसी इस्थिती में छत्रिय वर्ण विरुद कारिय द्वारा अपनी जीवी का उपार्जन कर सकेंगे ऐसी व्यवस्था भी संभवत की गई प्रतीत होती है ब्रहमन और सत्रिय के अलावा बारतिय समाज की वर्ण व्यवस्था को गतिसील बनाई रखने में वेश्य वर्ग कावी महत्वपूर्ण इस्थान था। समाज का बहु संक्चक वर्ग इसी वर्ण के अंतरगत आता था। व्याज पर रण देना व्यापार हेतु समुदरी यात्राई करना इत्यादी कारिय निश्चत किये गए थे। वे देश और राज्य की धन संपन्ता और सम्रदिकी वर्धी करने में योगदान देते थे। गाई, ब्राह्मन और वर्ण आस्रम धर्म की रक्षा करने हेतु वे सस्त्र भी धर्ण कर सकते थे। यदि व्याज अपनी व्रती से अपना और अपने परिवार का भर्ण पोशन न कर सके तो उसे अन्य व्रती अपनाने का भी अधिकार परदान किया गया था। उप्रोक्त तीनों वर्ण के अलावा वर्ण व्यवस्था में सबसे निचले पाईदान पर सुद्र वर्ण का इस्थान था। इस वर्ण में अनार्य जातियां, विजित और क्रीत व्यक्तियों को समिलित किया गया था। कालांतर में अनार्य जातियों के साथ आर्यों की वर्ण संकर जातियां भी सुद्र समुदाई में समिलित हो गई। सुद्र कारों की विवस्था के अनुसार, सुद्र, निदान्त, अधिकार विहिन और परतिष्टा विहिन किये गए। उनका प्रमुख धर्म, द्विज जातियों, अर्थात द्राहमन, छत्रिय और वैश्य की सेवा करना और उनका भर्ण पोशन प्राप्त करना था। वह अन्य वर्णों के द्वारा उप्योग किये हुए वस्त्रों, आसनों, पद्भागों, इत्यादी को धर्ण कर सकते थे। उनकी अपनी कोई संपती नहीं होती थी। और सुद्र की यदि कोई स्वम अर्जित कीगे संपती होती भी तो भी भज्वत जात्यों की समझी जाती थी। सुद्र को वेद अध्यन और यग्ये का अधिकार नहीं दिया गया। गोतम इसमर्दी के अनुसार यदि वह वेद मंत्रों का उचरण करता तो उसकी जीव काट लेने की वो बात भी करता है। इंतु वे महाबारत और पुराणों का स्रवन कर सकते थे। मनु के अनुसार उनके समष्ट किरिया संसकार बिना वेदिक मंत्रों के द्वारा संपादित हो सकते थे। सुद्र, खान, पान और गोत्र प्रवर इतियादी परतिबंदों से मुक्त थे। विवहा के अलावा वे सभी प्रकार के संस्कारों के जंजटों से भी मुक्त थे कालांतर में सुद्रों की इस्थिति में सुधार आया और वे अपना जीवन निर्वा करने के लिए बड़ई गिरी, चित्रकारी, पचीकारी, रंगसाजी, लुहारी और अनेक कर्म करने लगे और उसका अधिकार भी उन्हें मिला महा भारत के अनुसार सुद्र को जीवन निर्वाह न होने पर वानिजिय, पसुपालन और सिर्प कम कर्म करने का भी अधिकार दिया गया था नारद इस्मर्ती के अनुसार आपात काल में सुद्र, छत्रियों और वेश्यों का कारिया भी कर सकते थे किन्तु कालांतर में उत्तर वेदि काल के पहस्चात धीरे धीरे सुद्रों की इस्थिती में निरेंतर गिरावट आती चली गई समाज में इनके स्थिती समान जनक नहीं रही, उनकी वेश भूसा और आने जाने और उनके निवास इस्थान के संबंद में भी अनेक प्रतिबंद लगा दिये गए उनका उच्छ वर्णों के द्वारा लगातार सोशल बढ़ता ही चला गया इस प्रकार हम देखते हैं कि वर्ण व्यवस्था की ततकालीन सामाजिक व्यवस्था के प्रतिक क्या उप्योगिता रही वर्ण व्यवस्था धर्म और कर्तवियों के आदार पर इस्थापित की गई थी, इसका मूल उद्देश संपून समाज की सेवा भावना था परतियक वक्ति अपनी रूची के अनुसार कारिय को अपना कर समाज एवंदेश की सेवा में अपना योगदान देता था इससे समाज में व्यवस्था बनी रही जिससे समाजिक संगठन में सहयोग मिला वर्ण व्यवस्था स्रम विवाजन के महत्यों को भी इस्पष्ट करती है इसके साथ वह जीवन यापन के सादनों के छेत्र में अस्वस्थ परतिस पर्दा को रोगने का कारिया भी करती थी इसमें त्याग और आदर्स की भावना भी इस्थापित की गई जन्म पर आदरित न होने, खानपान और विवाईक समंदों में किसी प्रकार का परतिबंद न होने से इसकी उप्योगिता काफी बढ़ गई थी मैनियर विर्शन इसके बारे में लिखते हैं कि वर्ण विवश्था मनुस्य को स्वार्थ त्याग का पाठ बढ़ाती है, दुराचार से रोकती है, द्रीदिर्था को दूर करती है, तथा उन्नत्ति के पर अग्रसर करती है परन्तु कालांतर में जब वर्ण विवश्था का स्वारूप बदल गया, तथा वर्णों पर तरह तरह के परतिबंद लगा दिये गए, तब इसकी उप्योगिता मही कमी ही नहीं, बल्कि ये समाज के लिए अभिसाप भी बन गई और मद्यकाल तक आते आते हम देखते हैं कि समाज में वर्ण व्यवश्था ने धीरे धीरे जाती व्यवश्था के रूप में परिवतित हुई और मद्यकाल में जब विद्यशी आकरांता हुँ और अन्य जातियों का भारत में आगमन हुआ और लगातार आकरिमन हुए तब भारतिय समाज की हार में इसी व्यवश्था ने एक महत्वपूर्ण योगदान दिया क्योंकि तब तक समाज खंड-खंड हो चुका था और समाज के निम्न और हे समझे जाने वाले वर्गों जिनका लंबे समय से सुशन किया जा रहा था उनकी राजनितिक कारियों के परति किसी प्रकार की भावना या उतकंठा देखने को नहीं मिलती है वे राजनितिक गति विधियों के परति पूर्ट उदासीन हो गए ऐसी अवश्था में जब विदेशी आकरानताओं के आगमन के समय जब सम्पूर्ण समाज को एक जुट होना चाहिए था उस समय ये लोग जिनका सोसन हुआ था उन्होंने समाज के संकट के समय किसी भी प्रकार की राजनितिक भूमी का नहीं निभाई और अंतत्य भारतिय सास्कों की हार का बड़ा कारण बनी यदि जाती व्यवस्था का ये ग्रणित रूप विक्षित नहीं हुआ होता तो संभवत भारतिय राजाओं और नरेशों को विदेशी आकरानताओं को भारत से बाहर खदेड में अधिक समय नहीं लगता इस प्रकार हम कह सकते हैं कि वर्ण व्यवस्था के दोसों ने भारतिय समाज को विखंडित करने में एक एहम भुमी का निभाई धन्यवाद जय हिंद जय बारत